फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे class 12th में इंग्लिश सब्जेक्ट में क्या क्या पढ़ना है और कौन सा क्वेश्चंस कितने मार्क्स के आते हैं। हमें विश्वास है इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए देखते हैं, यदि वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आगे की वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं। तो कुछ इसमें जनरल इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं जो कि कह रहा है कि the questions paper contain twelve questions in three section. जो क्वेश्चन paper है वो बारह क्वेश्चंस पूछता है और ये थ्री क्वेश्चन में। और यहाँ पे देख रहे होंगे आप जो टाइम देता है वह तीन घंटे का टाइम देता है और जो फुल मार्क्स रहता है वो हंड्रेड मार्क्स का रहता है और इसमें पासिंग मार्क्स यानी कि तैंतीस नंबर आपको लाने होंगे पूरे हंड्रेड मार्क्स में। तो इसमें तीन सेक्शन में पूछेगा, जो कि सेक्शन नंबर ए जो है वो बीस मार्क्स का आएगा और इसमें एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो कि अनसीन पैसेज है और वो आपका ट्वेल्व मार्क्स से आएगा। एज लाइक आप टेंथ क्लास में देखे होंगे उसी प्रकार से रहता है, सिर्फ थोड़ा लॉन्ग रहता है और ये आपका ट्वेल्व मार्क्स का आएगा। इसके बाद जो है दूसरा का नंबर जो क्वेश्चन पूछेगा वो नोट मेकिंग, यानी कि इसमें आपको अपने से नोट्स तैयार करने हैं। ये आपको एट मार्क्स का पूछेगा, यानी कि ये दोनों पैसेज होते हैं और ये दोनों पैसेज से आपको बीस नंबर की प्राप्ति होती है। इसके बाद सेक्शन सी में जब आते हैं तो सॉरी सेक्शन बी में ये पैंतीस मार्क्स के पूछता है, जिसे एडवांस राइटिंग स्किल भी कहते हैं। यानी कि एडवांस राइटिंग स्किल में क्या है तो नोटिस और एडवर्टाइजमेंट। तीसरा नंबर जो पूछेगा वो नोटिस पूछेगा या एडवर्टाइजमेंट पूछेगा, जो कि हम पिछले क्लास में चर्चा किए थे। चलिए, और ये जो पूछेगा आपको फाइव मार्क्स के पूछेगा। आपको नोटिस और एडवर्टाइजमेंट के बारे में भी चर्चा की गई थी। इसके बाद जो फोर नंबर में पूछेगा वो रिपोर्ट, जो कि पिछले की वीडियो में दिखाया भी गया है। रिपोर्ट जो कि टेन मार्क्स के आते हैं और ये आपको करीब 120 से 150 वर्ड्स में लिखना रहता है और तब आपको 10 नंबर मिलेगा। इसके बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन में जो पूछेगा वो होता है लेटर, और ये लेटर जो है टेन मार्क्स का होगा। इसके बाद आता है आर्टिकल। आर्टिकल जो कि टेन मार्क्स का ही रहेगा और सेम लगभग डेढ़ सौ वर्ड्स में आपको लिखना है। इसके बाद हम आते हैं सेक्शन सी में। ये तो आपको राइटिंग स्किल है हुआ, जो कि अगर टोटल देखें तो फिफ्टी फाइव मार्क्स की प्राप्ति होती है सिर्फ इससे। अब आते हैं हम लोग लिटरेचर में, जिसे बुक सेक्शन वाले की जितना हम लोग बुक्स में पढ़ेंगे ये सीन कहलाता है। इसे हम लोग पिछले क्लास में या पिछले बुक में पढ़े रहेंगे, उसी से आपको पूछेगा। यानी कि सेक्शन सी में जो है वो पैंतालीस मार्क्स का रहेगा लिटरेचर से। तो इसमें जो पोएम जो पढ़ना रहेगा उस पोएम में पैसेज, जो पोएम का जो पैसेज होगा जिसे एक्सट्रैक्ट्स भी कहते हैं पोएम के लिए, जो कि फोर मार्क्स का पूछेगा। और इसके बाद एटवां नंबर आएगा, तो इसमें एक पोएम से ही रहेगा फोर क्वेश्चन, जिसमें आपको मात्र थ्री क्वेश्चंस का आंसर देना है। ये जो है वो दो दो मार्क्स के आता है, यानी कि दो तिहाई सिक्स मार्क्स का पूछेगा। इसके बाद आप आते हैं स्टोरी में। स्टोरी में आने के लिए आपको इसमें से छः क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें आपको मात्र पाँच ही क्वेश्चन का जवाब देना है, वो भी दो दो मार्क्स का रहेगा और पाँच को पूछेगा क्वेश्चन, यानी कि दस मार्क्स का टोटल आ जाएगा। इसके बाद स्टोरी से ही रहेगा, बट वो लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा, और जब लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा तो लॉन्ग आंसर देना है, यानी कि वो आपका टेन मार्क्स का आ जाता है। कम से कम डेढ़ सौ से तीन सौ वर्ड में आपको आंसर देना है। इसके बाद फिर से आता है स्टोरी से ही थोड़ा लॉन्ग वो भी रहता है, और जो कि सात मार्क्स का रहता है। इसके बाद आपको स्टोरी से ही रहता है फाइव क्वेश्चन, जिसमें आपको चार क्वेश्चन का आंसर देना है, जो कि आठ मार्क्स का रहता है। यानी कि टोटल यदि देखें तो लिटरेचर से पैंतालीस मार्क्स आपको मिलेंगे, और ये जो है पचपन मार्क्स आपको राइटिंग स्किल से मिलेगी, तब जाकर आपका हंड्रेड मार्क्स पूरेंगे। यही है जो आप हंड्रेड में तैंतालीस से यदि कम लाते हैं तो आपको फेल के लिस्ट में आ जाइएगा। बट इसमें मात्र बारह ही क्वेश्चंस पूछते हैं और पूरे हंड्रेड मार्क्स की आपको तैंतीस मार्क्स लानी है। तो स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी? यदि वीडियो अच्छी लगी तो इसे एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन घंटी को ज़रूर दबा दीजिएगा। थैंक्स।